ही गाईज वेलकम और वेलकम बैक टो नॉटी स्चेचेज आज की इस वीडियो में मैं मिरर्स और उन का इस्तेमाल करके एक सुन्दर सा वॉल डेकॉर प्रॉडक्ट बना रही हूँ इसे बनाने के लिए मैंने लेफ्ट ओवर बुक्रम का इस्तेमाल किया है यहाँ पर मैं पे के चारो तरफ हम छोटे-छोटे कट्स लगाएंगे और एक फैब्रिक ग्लू की मदद से अब इन कट्स को हम बुक्रम के उपर चिपका देंगे मैंने इसके उपर फैब्रिक ग्लू का इस्तेमाल किया है वैसे आप नॉर्मल फैविकॉल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं क्योंक कि मैंने इस उन को सुई में नहीं डाला बाहर ही रखा है प्रेशर फुट के नीचे सुई में मैंने नॉर्मली जैसे धागा डालते हैं बिलकुल उसी तरह दागा डाला है और जो राउंड शेप्स हमने तयार करके रखी थी उनके उपर मैंने इस तरह से इस उन को स्टेच कर दिया है सीधी सीधी लाइन्स मैंने उन से बना ली है अब हम दूसरे डिरेक्शन में भी इसी तरह सीधी सीधी लाइन्स बनाएंगे आप चाहे तो उन की जगा एंकर थ्रेड का इस्तेमाल भी कर सकते हैं लेकिन एंकर थ्रेड आपको मशीन में नीचे बॉबिन में बढ होती है और इसके उपर धागा असानी से चल जाता है यह देखिए इस तरह से यह सुन्दर सा पैटन बन कर तैयार हो गया है अब हमें इसके बीच में डोरी लगानी है तो डोरी रखके हम दोनों को एक दूसरे के उपर इस तरह रख देंगे दोनों राउंड शेप्स को और अ सिलाई लगा देंगे एक्स्ट्रा धागे को हमें काट देना है और अब इसके उपर हमें एक लेस अटैच करनी है तो मेरे पास यहां मिरर वाली लेस बढ़ी हुई है इसी में से मैं इसका ट्राइंगुलर भाग काटके निकाल लूँगी इस तरह और अब इस लेस को मैं इस सर्किलर शेप के चारो तरफ फैबरिक ग्लू की मेदद से अटैच करूंगी अगर आपके पास इस तरह की शीशे वाली लेस ना हो तो आप कोई सिंपल शाइन वाली या फिर कोई कॉटन की लेस भी इसके चारो तरफ लगा सकते हैं जैसा भी इस तरह से चारो तरफ लेस को चिपका दिया है और ग्लू के सूखने के बाद ये बिल्कुल मजबूती से अटैच हो जाएगी इसके उपर कि इसके दूसरी तरफ भी मैंने इसी तरह लेस को अच्छे से अटैच कर लिया है चारो तरफ फैबरिक ग्लू को लगाने के बाद आपको तक्रीवन एक दिन तक इसको अच्छे से सूखने देना है ताकि ये बिल्कुल मजबूती से अटैच हो जाए एक्स्ट्रा लेस को मैंने यहाँ पर काट दिया है और अब यहाँ पर हमें फैबरिक ग्लू के छोटे छोटे डॉट्स लगाने हैं और इसके बीच में हमें शीशे अटैच करने हैं इस तरह से थोड़ी थोड़ी फैबरिक ग्लू मैंने यहाँ पर लगा ली है और गोल वाले शीशे मैंने लिये हैं थोड़े मीडियम साइज के और इस तरह से मैंने इन शीशों को अच्छे से अटैच कर दिया है तो अब हम इन शीशों को अटैच करने के बाद अच्छे से सुखा ले हैं तो इस तरह हाथ के उपर ही मैंने उनको घुमा लिया है तकरीबन 20 पार मैंने इस उनको इस तरह घुमाया है और अब हमें इसके उपर एक गांट लगानी है उन से ही हिसे तरह जहां पर एक नोट लगा धीया बिल्कुल अच्छा से मजबूती से हमें इसको बान देना है और जितना भी लंबा आपको धागा चाहिए उतना काट लेना है अब उन का एक और टुकड़ा लेना है और इसके उपर की तरफ हमें इसको अच्छे से बान देना है इस तरह अब इस तरह उन को लपेटने के बाद इसको हम अच्छे से बान देंगे ताकि ये खुले न, इस तरह, और अब हम नीचे से इसको काट के टैसल की शेप बना देंगे, बिल्कुल बराबर हमें इसको नीचे से काट लेना है, ये देखिए, इस तरह, और एक सुन्दर सा टैसल हमारा बन कर तयार हो गया, इसी तरह के मैंने दो और टैसल बना लिये थे, और अब इस तरह से फैब्रिक ग्लू या फिर ग्लू गन की मदद से हमें यहां पर इसको अटैच कर देना है, आप चाहें तो सुई धागे से भी इसको अटैच कर सकते हैं, उपर से भी मैंने डोरी को इस तरह फोल्ड करके लूप बना लिया है, और इसके साथ ही सुन्दर सा यह वाल हेंगिंग बन कर तयार हो गया है, और इसी तरीके का इस्तमाल करके आप थोड़े बड़े साइज का वाल हेंगिंग भी बना सकते हैं, तो आज के लिए बस इतना ही, अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, थैंक्यू पर वाच्चिंग, बाई बाई